तो दोस्तों जैसे कि आपने वीडियो के टाइटल पर तो देखी लिया होगा कि अब कोई भी ब्यक्ति किसी के भी अकाउंट से आधार कार्ड के थुरू मनी बिड्रॉल कर सकता है। तो दोस्तों जैसे कि मैंने आपको पहले बताया है। ना तो आपको किसी मार्चेंट अकाउंट की जरूरत पड़ेगी ना ही किसी प्राइबेट कमपनी या फिर गवर्वर्मेंट कमपनी से एई पीएस लेने की जरूरत पड़ेगी। आपको अपने आधार काड एंडरोइड मोबाइल और फिंगर प्रेंट डेवाइस की जरूरत पड़ने वाली है। दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं आपको जिस सर्विस के वारे हैं बता रहा हूँ वो सर्विस बहुत पहले लॉंच कर दी गई थी लेकिन आमतोर पर लोगों को पता नहीं है जिस बज़ए से इसका उपयोग लगवन एक दो परसेंट ही लोग करते हैं दोस्तो इसको ब सबस्क्राइब करूता ही कि यहाँ पर आपका अकाउंट जिस भी बैंक में उसी बैंक से आपको एक एप्स मुहिया करवाई जाती है माल लाइजिए आपका अकाउंट SBI में है तो यहाँ पर SBI भीम आधार पे की एक एप्स मिल जाएगी प्लेस्टोर में अगर आपका अक आपको अपने मुवाल में इस्टॉल कर लेना है और जिस तरीके से आप अपना अकाउंट फोन पे वागेरा में UPI लिंक करते हो उसी तरीके से आपको भीम आधार पे में अपना अकाउंट लिंक कर लेना है अपने आधार कार्ड के थिरू यहाँ पर जैसे लिंक कर लोगे त तो यहाँ पर उस apps में login करने के लिए आपकी जो user id रहेगी बो रहेगा आपका आधार card और दूसरा जो आपका password रहेगा तो यहाँ पर password वगयरा कुछ नहीं होता है, यहाँ पर simply आपका 4 digit का एक pin होता है, चार उंकू का एक pin होता है, जिसके माध्यम से आधार number और 4 digit pin के अगर आपके पास किसी भी तरह की fingerprint device नहीं है, तो मैं आपको suggest करना चाहूंगा कि आप मंतरा की fingerprint device लेने, 2000 रुपए तक कि यह device बड़ी ही आसाने market में देखने को मिल जाएगी, online भी देखने को मिल जाएगी, जिससे आप 2000 रुपए की कीमत देखकर खरीद सकते हो, इसके ब मदस से login हो जाना है, login होने एक बाद आपको अपनी device connect करने है, OTG की माधियम से, इसके बाद आपको simply जिसके भी account से पैसे निकालने है, उसका bank का नाम select करना है, और उसका आधार number डालना है, और amount डालना है, उसका finger fingerprint device में रखवाना है, और उसका money withdrawal का लेना है, तो इस तो ब तो यहाँ पर सबसे अची चीत तो यह है, दूसरी चीज यह है कि यहाँ पर आपको किसी भी third party, यानि third company की जरूरत नहीं पढ़ती है, आपको उस company की rule and regulation के हिसाब से आपको पैसे बिड्रॉल करने होंगे, और वो पैसे उसी company के bullet में जाएंगे, और फिर आपको उस पैसे को उस bullet से आपको अपने account में डालने होगे, लेकिन यहाँ पर ऐसा कुछ नहीं, यहाँ पर आपका जितना भी पैसा है, जितना भी आप बेड्रॉल करते हो भी माधार पे की मदश से, वो पूरा का पूरा पैसा आपकी ही bank account में directly पहुचा दिया जाता है, instantly, ठीक है ना, यह यहाँ पर अगर आप एक आमनाग रेखो और किसी की भी आधार कार्ड की थुरू पैसा बेड्रॉल करना चाहते हो, तो यहाँ पर आप भी इस apps की मदश से जरूर कर सकोगे, भी माधार पे की मदश से, तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ, यहाँ पर आज की छोटी सी वीड